आप लोग कहते हो ना कि हमने भगवान को नहीं देखा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपने भगवान को ना देखा हो, इस संसार में ऐसा कोई नहीं है जिसने इश्वर को ना देखा हो, सबने इश्वर को बार बार देखा है, जैसे दुर्योधन ने, रावड ने, कंस ने, बार ब भगवान को देखा पर पहचान कौन सका पहचान वही सका जिसके भीतर भगवान के प्रती प्रेम था भगवान तो सबके आगे हैं अब बस वो प्रेम की दरश्टी हो वो भाव की दरश्टी हो तो भगवान दिख जाएं नहीं तो आप कहते हो ना यह पत्थर है अरे भाई मा मानो तो मैं गंगा मां हूँ आगे बोलो आप मानो तो मैं गंगा मां हूँ और ना मानो तो बहता तो मानो तो वो गंगा माता है पवित्र है ना मानो तो नदिया है पानी है बह रहा है तो मान लो तो मूर्ती में पत्थर में कणकण में इश्वर है और ना मानो तो फिर पान कहा है ये तो मानने की बात है ना दादा जी ये तो मान लेने की बात है कि मैंने आपको अपना मान लिया मेरा आप से कोई रिस्ता नहीं है लेकर मैंने आपको अपना मान लिया कि आप मेरे पिता तुल्य है आप मेरी माँ हो आप मेरी बहन हो आप मेरे भाई हो तो मान ले लेने से भी तो कि रिष्टा बन जाता है ना यदि मान लेने से हमारे और आपके रिष्टे बन सकते हैं नहीं बन सकते हैं मैं मान लूँ कि आप मेरे हैं तो रिष्टा निव जाएगा कि नहीं यदि मान लेने से मेरा और आपका संबंद हो सकता है तो मान लेने से भगत और भ अगवान है, मान लेने में बुराई क्या है, हर्ज क्या है, हमारा घटना क्या है, और ना मानने से फायदा क्या है, कोई कहे कि मैं इश्वर को नहीं मानता, ठीक है भईया, तुम नहीं मानते, तो ना मानने के फायदे बता दो, और मानने के नुकसान बताओ, आप मानते हो कि क तुलसिदाजी ने यही तो कहा सिय राम मय सब जग जानी सब मै इश्वर को देखो सरवम खल विदम ब्रम्हा सब जगा इश्वर है हरी व्यापक सरवत्र समाना सब जगा भगवान है तो जब आप सब जगा ही इश्वर को देखने लग जाएंगे तो इस द्रश्टी से नुकसान क्या है इस विचार धारा से कोई नुकसान है लदाजी आप सब जगा ही इश्वर को देखिए और मानी और महसूस करिए क्या बुराई है और कोई कहे मैं मानता नहीं इश्वर को तो तेरे ना मानने से फाइदा क्या है जब ना मानने से फाइदा नहीं है मान लेने से बुराई नहीं है नुकसान नहीं है तो फिर मान लेने में ही भलाई है बहुत लोग कहते हैं कि मैं इश्वर को नहीं मानता मैं परमात्मा को नहीं मानता ठीक है आप मत मानो रावड़ी तो नहीं मानता था इसलिए और विभीशन ने मान लिया कि ये भगवान है तो देखो लात मार के निकाला था रावड ने जिसे वही लंका का राजा बन गया भगवान जब कृपा करते हैं न तो रंक को राजा बना देते हैं और जब व्यक्ति अपने रास्ते से भड़क जाता है तो राजा को रंक बना देते हैं क्योंकि चावी तो इश्वर के हाथ में हैं छे चीज़ें भगवान के हाथ में मेरे संग बोलो हानी बोलो हानी, लाव, जीवन, मरण, यश, अपयश, बिधी हाथ बिधी मतलब बिधाता भगवान हानी, लाव, यह इश्वर के हाथ में हैं कर्म आप करो, खुब महनत करो, खुब पैसा कमाओ लेकिन आप महनत ही तो कर सकते हैं लाव होगा के ने, यह तुमारे हाथ में कहा है बहुत लोग महनत करते हैं, लाव नहीं होता और कुछ लोग कम महनत करते हैं, जादा लाव हो जाता है तो यह हानी, लाव, इश्वर के हाथ में है हानी लाव जीवन मरण आप कब तक जिन्दा रहेंगे कम मरेंगे ये इश्वर के हाथ में है मरत्यू इश्वर के हाथ में है और यश्व अपयस आपका कितना नाम होगा आप कितने बदनाम होंगे ये सब इश्वर के हाथ में है आपके हाथ में क्या बचा जोर से क्या बचा आपके हाथ में ये हमारे पुरुष वर्ग बताएंगे दादा जी और हमारे भाईया जी बताओ भाईया आपके हाथ में क्या बचा जब जीवन मरण यश अपयस हानी लाभ इश्वर के हाथ में है तो आपके हाथ में बचा क्या जोर से क्या बचा एक चीज बची है हाथ ना मटकाओ ऐसे एक चीज बची है कर्म क्या बचा है क्या बचा है जोर से, यह हमारे भहिया लोग बोलेंगे, क्या बचा है? कर्म, गीता में लिखा है कर्मण्य वाधिकारस्ते मा फलेशु कदाचना कर्म कर हमारे हाँच में जीवन मरण तो नहीं है पर जब तक ईश्वर ने जीवन दिया है तब तक अच्छे कर्म करना हमारे हाँच में है हानी लाव हमारे हाँच में नहीं है पर अच्छी विचारधारा के साथ अच्छे काम करना अच्छा कर्म करते रहना ये हमारे हाँच में भगवान कहते हैं जो कर्म करता है उसके जीवन को मैं परिवर्थित कर देता हूँ बदल देता हूँ अच्छा बताओ भाग्य बड़ा होता है कि कर्म बड़ा होता है जोर से भाग्य बड़ा की कर्म बड़ा लोग कहते हैं हमारे भाग्य में नहीं था हमारे भाग्य में नहीं था सारे लोग रौना किसका रोते हैं सारे लोग रौना भाग्य का ही रोते हैं लोग किसका रौना रोते हैं भाग्य का अरे हमारे तो भाग्य में ही नहीं था भाग्य का रौना मत रोईए जो व्यक्ति कर्म करता है अच्छे कर्म करेगा जो व्यक्ति कर्मठ है कर्म करता है मन लगा के अपना काम करता है जो कर्म करता है उसका भाग्य भी उसका साथ देता है अच्छा बताओ पहले कर्म बना की भाग्य बना पहले कौन बना जोर से क्या बना कर्म पहले आया कर्म कितने प्रकार का होता है कर्म तीन प्रकार का होता कितने प्रकार का गिनो संचित बोलो संचित, क्रियमान और प्रारब्ध, जोर से मिरी मां बैटरी डान हो गई क्या, आज ब्रत है आपका, मैया, नवरात्री ब्रत चल रहे हैं क्या, कर्म तीन प्रकार के होते हैं, संचित, क्रियमान और प्रारब्ध, जिसे आप भाग के कहते हैं, भाग, अब मैं आपको तीनों की बात समझाता हूँ, कर्म ही, जब आप कर्म करते हो, तो जैसे मजदूर मजदूरी करता है, तो वो करता है न, तो वो क्रियमान हो रहा है, क्रिया कर रहा है, तो क्रियमान कर्म है वो, कौन सा कर्म है, जो क्रिया चल रही है, वो क्रियमान हो गया, अच्छा, जब महनत करेगा मजदूर, मजदू साम को उसको पैसे मिल जाएंगे जो काम किया है तो क्रियमान कर्म से क्या हुआ संचित जो आज उसने आठ घंटे महनत करी तो आठ घंटे का उसे पैसा मिल गया हजार रुपे मिला या पांस सो मिला या दो हजार मिला जो भी मिला तो जो पैसे मिले वो संचित हो गए, मतलब एकठे हो गए, हो गए ना, हाँ या ना, जोर से, तो जब आपने काम किया, तो आपको उसका क्या मिला, फल, अच्छा काम करोगे, तभी तो पैसा मिलेगा, अब मजदूर महनत ना करे, काम ना करे, तो आप उसे मजदूरी दोगे क्या बैठे बैठे का तो कोई ना देता भाया काम तो करने ही पड़ता है तो जब क्रियमान कर्म होगा तो क्रियमान ही संचित बन जाएगा मतला पैसे मिल गए अब वो पैसे घर ले गया और उसे जब जरूरत पड़ी तो वो उस पैसे से दाल लेके आ गया, नमक लेके आ गया, आटा लेके आ गया, जीरा लेके आ गया, मिठाई लेके आ गया तो अब उसको वही जो पैसा था उसे मिल रहा है खाने के रूप में तो वही है उसका प्रारद्ध क्या है वो? उसी का नाम है भाग्य तो आप जब exam देने जाते हो तो पहले आप लिखते हो paper में, kaupy में क्या करते हो लिखते हैं जब लिखोगे अच्छे से तो फिर आपके number भी अच्छे आएंगे जब आप अच्छे से कर्म नहीं करोगे means अच्छे से नहीं लिखोगे तो अच्छे नमबर कैसे आएंगे तो जो आप अच्छे कर्म करते हो तो आपके नमबर अच्छे आते हैं और उस नमबर के आधार पर आपकी आगे की किलासते होती है आगे का भवश्चते होता है वही है आपका भाग्य जो कर्म करते हैं उसे किये गए कर्म से ही हमारे भाग्य का निर्मान होता है हम अच्छे कर्म करेंगे तो हमारा अच्छा भाग्य बनेगा हम बुरे कर्म करेंगे हमारा बुरा भाग्य बनेगा हम नहीं लिखेंगे तो हमारे नमबर जीरो आएंगे हम लिखेंगे तो हमारे नंबर सौ आएंगे तो हमारे जितना अच्छा कर्म होगा उतने अच्छे नंबर होगे उसी तरह आप जितना बढ़िया कर्म करते हैं उतना बढ़िया आपको फल प्राप्त होता है तो फल कौन सा मिलेगा कर्मों का फल बात समझ में आई क्या तो भाग्य बढ़ा की कर्म बढ़ा जोर से तो आज से आप लोग भाग्य का रोना मत रोईए गारे हमारे तो भाग्य में ही नहीं था ये भाग्य का रोना वो लोग रोते हैं जो मन लगा के कर्म नहीं करते काम नहीं करते काम करोगे तो भाग्य का रोना नहीं रोना पड़ेगा भाग्य तो आपका गुलाम बनेगा भाई भाग्य तो कर्मों के आधिन है ना साहब हाँ या ना कोई कर्म ही ना करे तो कौन से भाग्य का निर्मान हो जाएगा इसलिए कर्म करना जरूरी है